नमस्कार, मैं हूं Alok Singh और आज है 27 मार्च 2022। आज के bihar current affairs साथ में National और International इवेंट्स भी डिस्कस करेंगे। PDF आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए without any further delay let's start. तो आज का हमारा पहला question, the exhibition and sales centre of which product has been started on Patna junction under the one station one product. एक स्टेशन एक उत्पाद के तहत पटना जंक्शन पर किस उत्पाद का प्रदर्शनी और बिक्री केंद्र शुरू किया गया है? तो ये कौन सा प्रोडक्ट है? ये है Madhubani painting. Option C is the correct answer. Madhubani painting के साथ साथ और मधुबनी पेंटिंग से रिलेटेड और भी चीज़ें जो भी बनाई जा रही है, यानी मधुबनी पेंटिंग पे वैसे जैसे बेडशीट हो गया और भी चीज़ें हो गई, ठीक है, तो वो सब क्या है कि पटना जंक्शन पे आपको अब मिलेंगे। एक्चुअली में इंड-, इंडियन रेलवे का ये एक योजना है, ये एक प्रोग्राम है, one station one product. Idea ये है कि उस स्टेशन का नाम, किसी एक स्टेशन का नाम किसी एक प्रोडक्ट से जोड़ दो, ताकि लोगों में ये चीज़ हो जाए कि चलो अगर कुछ, अगर वो चीज़ ख़रीदनी है, वो पर्टिकुलर चीज़ हमें ख़रीदनी है, पर्टिकुलर चीज़ जानना है, तो चलो इस स्टेशन पे हमें मिल जाएगा। इस तरह से क्या होगा कि जो आर्टिसान्स हैं, जो आर्टिस्ट हैं उस फील्ड के, जो कारीगर हैं उस फील्ड के, उनको बेनिफिट होगा। अगर कोई प्रोडक्ट है, कोई चावल है, गेहूं है, उस तरह से है, तो ऑब्वियसली किसानों को उससे बेनिफिट होगा। तो ये इंडियन रेलवे ने शुरू किया है। तो पटना जंक्शन पे क्या रहेगा? मधुबनी पेंटिंग। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। एंड रेलवे बोर्ड के चेयरमैन कौन है? तो रेलवे बोर्ड के चेयरमैन है वी के त्रिपाठी। और रेलवे मिनिस्टर कौन है अभी, यूनियन रेलवे मिनिस्टर वो हैं अश्विनी वैष्णव। पूरे देश में 18 रेलवे जोन है प्रेजेंट में, ठीक है, और इन 18 रेलवे जोन में एक जोन का जो हेड क्वार्टर है वो आपको Bihar में मिलेगा। Bihar में कहाँ पे? ये मिलेगा आपको वैशाली ज़िले में। वैशाली ज़िले में एग्जैक्ट सिटी बताएं तो हाजीपुर, ठीक है। कौन सा ये रेलवे जोन है? ईस्ट सेंट्रल रेलवे जोन। तो east central railway zone Hajipur में इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा। और ईस्ट सेंट्रल रेलवे जोन ने एक ऐप भी लॉन्च किया था, स्पर्श ऐप।
Next question, who has become the Bihar's first transgender to become the brand ambassador of Miss Trans Queen India? Miss Trans Queen India की ब्रांड एम्बेसडर बनने वाली Bihar की पहली ट्रांसजेंडर कौन बनी है? तो ये हैं Navya Singh. Option B is the correct answer. In fact Navya Singh जो हैं वो Bihar की नहीं बल्कि पूरे भारत की पहली, अ, पहली ट्रांसजेंडर वुमेन हैं जो मिस ट्रांस क्वीन इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर बनी है। तो ये याद रखिएगा। अच्छा, Bihar में कहाँ से बिलोंग करती है नव्या सिंह? नव्या सिंह Bihar में, अ, कटिहार ज़िले से बिलोंग करती हैं। ठीक है, कटिहार में इनका जन्म हुआ था। Next question, which Indian brand has been named as the official sponsor of FIFA World Cup 2022? FIFA विश्व कप 2022 के आधिकारिक प्रायोजक के रूप में किस भारतीय ब्रांड का को नामित किया गया है? कौन सा भारतीय ब्रांड है, इंडियन ब्रांड है जिसको फीफा वर्ल्ड कप 2022 का ऑफिशियल स्पॉन्सर, अ, ब्रांड हो चुका है? और ये कौन सा कंपनी है? यह है Byju's. Option A is the correct answer. Byju's जो है ये भारत का एडटेक कंपनी है, ठीक है, एजुकेशन की कंपनी है। और फीफा वर्ल्ड कप 2022 ये कहाँ पे होने वाला है? ये होने वाला है आपका कतर में, ठीक है। और फीफा जो कि फुटबॉल, अ, खेल का, फुटबॉल स्पोर्ट्स का गवर्निंग बॉडी है, इंटरनेशनल गवर्निंग बॉडी है फीफा, जिसका हेडक्वार्टर आपको कहाँ मिलेगा? जूरिक में। जूरिक कहाँ पे है? स्विट्ज़रलैंड में, ठीक है। फीफा के प्रेसिडेंट कौन है, अध्यक्ष कौन है प्रेजेंट टाइम में? तो ये हैं ज्ञानी इन्फेंटिनो। और देखिए रिसेंटली फीफा ने, अ, अवार्ड अनाउंस किए थे, जैसे best FIFA men's player of the year, क्या men's player of the year 2021 कौन रहा? तो मेंस की हम अगर बात करेंगे तब हम नाम लेंगे रॉबर्ट लेवांडोव्स्की।
और ये प्लेयर बिलोंग करते हैं पोलैंड से। पोलैंड वही कंट्री है जो यूक्रेन के बगल में है, और मैं इसलिए बता रहा हूँ कि पोलैंड ने यूक्रेन से इंडियन नेशनल्स को इवैक्यूएट करने में काफ़ी हेल्प करी है। और अगर यहाँ जो मेंस है, यहाँ पे अगर मैं लगा दूँ वुमेंस, यानी कि FIFA best FIFA women's player of 2021 कौन रही, तो ये हैं अलेक्सिया पुटेलास। ठीक है, अलेक्सिया पुटेलास बिलोंग करती हैं स्पेन को। Next, Shaktikanta Das has inaugurated the Reserve Bank Innovation Hub. तो शक्तिकांत दास ने रिजर्व बैंक इनोवेशन हब का उद्घाटन कहाँ पे किया है? तो यहाँ पे पहली बात कि शक्तिकांत दास हैं कौन? ये हैं governor of RBI, Reserve Bank of India के फ़िलहाल गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। तो इन्होंने इनॉग्रेट किया है Reserve Bank innovation hub, obviously to encourage और नर्चर करने के लिए फाइनेंशियल इनोवेशन को ये इनॉग्रेट किया गया है। कहाँ पे? बेंगलुरु में। Option D is the correct answer. And of course आपको मालूम होगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ये भारत का सेंट्रल बैंक है, ठीक है, जो बाकी के जो भी बैंक्स हैं उनको रेगुलेट करता है ऑब्वियसली। तो ये काफ़ी न्यूज़ में था रिसेंटली। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक बुकलेट लॉन्च करी है on modus operandi of financial frauds. तो फाइनेंशियल फ्रॉड्स को रोकने के लिए एक बुकलेट लॉन्च करी है, जिस बुकलेट का नाम क्या है? Be aware. इसको लॉन्च किसने किया है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने। Recently Reserve Bank of India ने लॉन्च किया है एक एक पेमेंट सिस्टम जो है यूपीआई 123 पे। क्या है? यूपीआई 123 पे। इसके थ्रू आपको स्मार्टफोन की ज़रूरत नहीं है, बल्कि सिंपल फीचर फ़ोन में ट्रांजैक्शन हो सकता है, पैसों का लेन देन हो जाएगा यूपीआई 123 पे के तहत। ठीक है, ये लॉन्च किया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक 24 into seven helpline launch किया है डिजिटल पेमेंट के लिए, जिसका नाम है डीजी साथी।
ठीक है, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने रिसेंटली ऑब्जर्व करी है डिजिटल पेमेंट्स अवेयरनेस वीक। क्या है? डिजिटल पेमेंट अवेयरनेस वीक कब से कब तक? सात से ग्यारह मार्च को तक ये ऑब्जर्व किया गया है डिजिटल पेमेंट अवेयरनेस वीक, जिसकी थीम भी रखी गई थी outreach and availability of digital payments. अच्छा, ये तो रहा डिजिटल पेमेंट अवेयरनेस वीक। अगर आपसे पूछा जाए कि reserve bank of India observe करता है कब फाइनेंशियल लिटरेसी वीक, एक और सप्ताह आरबीआई रिजर्व करता है फाइनेंशियली फाइनेंशियल लिटरेसी वीक, ये कब करता है? ये फरवरी में करता है, फोर्टीन टू एटीन फरवरी को क्या आता है फाइनेंशियल लिटरेसी वीक, ये आरबीआई करता है। और एक अभी हमने आपको बताया डिजिटल पेमेंट अवेयरनेस वीक सात से ग्यारह मार्च करता है। ठीक है, तो ये दोनों में कंफ्यूजन नहीं रखना है। नेक्स्ट है, who is the author of the coffee table book titled the shield Covishield? The shield Covishield नामक कॉफ़ी टेबल बुक के लेखक कौन हैं? तो इस बुक को लिखा है, यानी कि कौन सा बुक है? Shield Covishield, the shield Covishield किसने लिखा है? इसको लिखा है प्रकाश कुमार सिंह ने। Option B is the correct answer. ये कौन है? ऑब्वियसली कोविशील्ड जो वैक्सीन हमने लगाई है, ये कोविशील्ड को किस मास प्रोडक्शन किसने किया, किस कंपनी ने प्रोड्यूस किया है? सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने। One of the giant company of the world in the field of pharmaceuticals. तो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को बहुत एक्सपीरियंस एक्सपर्टीज़ है और बहुत ज़्यादा मात्रा में ये दवाइयाँ प्रोड्यूस कर सकता है ये कंपनी। तो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के डायरेक्टर रहे हैं प्रकाश कुमार सिंह, इन्होंने ही ये लिखा है द शील्ड कोविशील्ड। और वैसे मैं बता दूं, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के अभी सीईओ कौन हैं? ये हैं अदार पूनावाला। ठीक है, ये आ, ये बेटे हैं साइरस पूनावाला के। साइरस पूनावाला वही व्यक्ति हैं जिन्होंने सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को फाउंड किया है, लेकिन अभी सीईओ हैं इनके बेटे अदार पूनावाला। एक और वैक्सीन थी कोविशील्ड, तो हमने प्रोड्यूस नहीं किया, एक्चुअली हमने प्रोड्यूस करी है बट कोविशील्ड का इन, इन्वेंशन हमने नहीं करी है, क्योंकि कोविशील्ड को इन्वेंट किया है एस्ट्राजेनिका, एस्ट्राजेनिका एक कंपनी है यूनाइटेड किंगडम की और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने मिलकर की है, बट इन्होंने अपना फार्मूला दिया सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को कि आप इस वैक्सीन को मास प्रोडक्शन कीजिए, आप प्रोड्यूस कीजिए। तो हमारा, हमारे भारत का इंडिजिनस एक वैक्सीन है कोवैक्सीन, जिसको हम कोवैक्सीन बोलते हैं। ये वैक्सीन हमारी कंपनी ने प्रोड्यूस बनाई भी है, प्रोड्यूस भी करी है। तो कोवैक्सीन को किसने किया है? भारत बायोटेक। और भारत बायोटेक जो कंपनी है ये बेस्ड है कहाँ पे? ये बेस्ड है आपका हैदराबाद में। और ये जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ये कहाँ पे बेस्ड है? पुणे में। Next, what is the theme of earth hour 2022? Earth hour 2022 का विषय क्या है? तो अर्थ आवर हर साल ऑब्जर्व किया जाता है और ये कब किया जाता है पहले तो ये बात, तो मार्च के दूसरे सैटरडे को, सॉरी मार्च के लास्ट सैटरडे को, एक्चुअली में last, last Saturday of March ये ऑब्जर्व किया जाता है अर्थ आवर। यानी कि अर्थ आवर इस बार पड़ा कब? तो 26 मार्च को, 2022 में 26 मार्च को अर्थ आवर पड़ा है, लास्ट सैटरडे रहा है मार्च का, ठीक है, ये याद रखिएगा। अब यहाँ पे थीम क्या था? थीम यहाँ पे था shape our future, option A is the correct answer. और इस अर्थ आवर में एक्चुअली में पूरी दुनिया क्या करती है कि एक घंटे के लिए अर्थ आवर वन आवर, एक घंटे के लिए नॉन एसेंशियल लाइट्स ऑफ करती है। कब से कब तक? तो शाम को आठ बज के तीस मिनट से नौ बज के तीस मिनट तक जो नॉन एसेंशियल लाइट्स हैं उसको बंद करके वो एक तरह से एनर्जी को बचाने की, सेव करने की, और अर्थ थोड़ा सा ब्यूटीफुल दिखे, अर्थ को थोड़ा सा वो चीज़ें हो, ठीक है। Next, which organisation has issued first wild life bond to save Africa's black rhino? तो अफ्रीका के काले गैंडे को बचाने के लिए किस संगठन ने पहला वन्य जीव बॉन्ड जारी किया है? तो फर्स्ट वाइल्ड लाइफ बॉन्ड जारी किया है वर्ल्ड बैंक ने। Option A is the correct answer. एक तरह से जो साउथ अफ्रीका ने जो एफर्ट दिखाया है, ब्लैक राइनो जो है, ब्लैक राइनो ये एंडेंजर्ड स्पीसीज है ठीक है, ये एंडेंजर्ड स्पीसीज है। इसको बचाने में, इसको कंजर्व करने में जो एफर्ट साउथ अफ्रीका ने दिखाया है। साउथ अफ्रीका एक कंट्री है, ठीक है, जो कि किस कॉन्टिनेंट में है? अफ्रीकी कॉन्टिनेंट में, अफ्रीकी कॉन्टिनेंट में, ठीक है। कौन सा है? South Africa. इसने ये दिखाया है, उसी को रिकॉग्नाइज करने के लिए फर्स्ट वाइल्ड लाइफ बॉन्ड जारी किया है वर्ल्ड बैंक ने, एक तरह से उसे सपोर्ट करने। नेक्स्ट है, Indian Army's Agnibaaz division has organised a joint exercise Suraksha Kavach second with which states और यूनियन टेरिटरीज पुलिस। तो भारतीय सेना के अग्निबाज डिवीज़न ने किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की पुलिस के साथ एक संयुक्त अभ्यास सुरक्षा कवच दो का आयोजन किया है? तो सुरक्षा कवच दो इंडियन आर्मी ने किया है महाराष्ट्र पुलिस के साथ। Option B is the correct answer. Next है, which Indian navy ship has been recognised as the centre of excellence. किस आईएनएस को उत्कृष्ट उत्कृष्ट केंद्र के रूप में मान्यता दी गई है, यानी सेंटर ऑफ एक्सीलेंस की मान्यता दे दी गई है, और किसके द्वारा दी गई है? तो ministry of skill development and entrepreneurship, ठीक है, ministry of skill development and entrepreneurship ने सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का दर्जा दिया है आईएनएस शिवाजी को, Indian naval ship Shivaji. Option D is the correct answer. और किस फील्ड में? तो देखिए, आपने रिसेंटली एक और चीज़ सुना होगा कि Bihar के आईटीआई, ठीक है, Bihar के 149 आईटीआई को जो टाटा टेक्नोलॉजी है, जो टाटा टेक्नोलॉजी कंपनी है, वो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस में कन्वर्ट करेगी Bihar के एक सौ उनचास आईटीआई को। तो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का मतलब क्या होगा? तो सिंपल मीनिंग ये समझिए कि सेंटर ऑफ एक्सीलेंस उसके फील्ड में वो स्टैंडर्ड सेट किया जाएगा, वो सबसे हाईएस्ट स्टैंडर्ड उसको सेट किया जाएगा। जैसे अब यहाँ पे हम बात कर रहे थे तो आईएनएस शिवाजी को क्यों सेंटर ऑफ एक्सीलेंस डिक्लेयर किया गया? क्योंकि INS Shivaji in the field of marine engineering, marine इंजीनियरिंग, इसने ब-, अपने हाईएस्ट स्टैंडर्ड को सेट किए है। उसी तरह से आईटीआई के हाईएस्ट स्टैंडर्ड्स यहाँ पे एक सौ उनचास आईटीआई के Bihar के एक सौ उनचास आईटीआई को हाईएस्ट स्टैंडर्ड के तौर पर सेट क-, किया जाएगा। तब उसमें मतलब हर सुविधाएं होंगी, चीज़ें जो जिस फील्ड के लिए वो किया जा रहा है वो सब चीज़ें होंगी। जैसे यहाँ पे मरीन इंजीनियरिंग के लिए था तो इसमें हर सुविधा वो चीज़ें हो, होगी, तो इसलिए वो उसको हम बोलते हैं सेंटर ऑफ एक्सीलेंस। नेक्स्ट है Prime Minister Narendra Modi has inaugurated Biplobi Bharat Gallery. तो प्रधानमंत्री मोदी ने विप्लवी भारत गैलरी का उद्घाटन किया है थ्रू वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। तो विप्लवी भारत गैलरी इसका इनॉग्रेशन किया गया है कोलकाता में। Option D is the correct answer. Kolkata में आपको, अ, मालूम होगा विक्टोरिया मेमोरियल हॉल है। कौन सा? विक्टोरिया मेमोरियल हॉल, यहीं पे किया गया है विप्लवी भारत गैलरी का उद्घाटन। और विप्लवी भारत गैलरी जो है बेसिकली उनके लिए बनाई गई है, उन, उस रोल को हाईलाइट करने के लिए जो भी हमारे फ्रीडम फाइटर थे, रेवोल्यूशनरीज थे, क्रांतिकारी थे, जिन्होंने बढ़ चढ़ के हमारे इंडिपेंडेंस में अपना योगदान दिया है, कंट्रीब्यूशन दिया है, तो उन्हीं के रोल को हाईलाइट करने के लिए ये विप्लवी भारत गैलरी बनाया गया है। और Kolkata the city of joy कहाँ पे है? वेस्ट बंगाल में। और वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर हैं ममता बनर्जी। और एक बुक आया है ममता बनर्जी पे लिखी गई थी, आ, ममता 2021 एंड बियॉन्ड। इस बुक को लिखा है जयंता घोषाल ने। वेस्ट बंगाल में आपको मिलेगा सुंदरबन, क्योंकि सुंदरबन इसलिए कहते हैं क्योंकि वहाँ पे सुंदरी ट्री पाई जाती है। और वेस्ट बंगाल में ही आपको मिलेगा Buxa tiger reserve. West Bengal का एक डिस्ट्रिक्ट है twenty four, twenty four north Pargana, Pargana twenty four north Pargana जो है, आ, यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया था रिसेंटली गंगा सागर मेला, जिसको इनॉग्रेट किया था ममता बनर्जी ने।
वेस्ट बंगाल में एक शहर है दार्जिलिंग, और दार्जिलिंग की चाय वर्ल्ड फेमस है। और आपको मालूम होना चाहिए कि भारत का पहला, पहला प्रोडक्ट जिसे जीआई टैग प्राप्त हुआ था वो था दार्जिलिंग की चाय, दार्जिलिंग टी ही, अ, दिया गया था जीआई टैग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Sujalam 2.0 campaign has been launched by which ministry? तो सुजलम कैंपेन जो है वो लॉन्च किया गया है जल शक्ति मिनिस्ट्री के द्वारा। Option A is the correct answer. जल, जल शक्ति मिनिस्टर कौन है? गजेंद्र सिंह शेखावत। ठीक है, कौन है? गजेंद्र सिंह शेखावत। और जल शक्ति मिनिस्ट्री जो है 2019 में ही शुरू की गई है, नई नई मिनिस्ट्री है। और ये जो सुजलम, अ, सुजलम कैंपेन है, इसके थ्रू हम क्या करने वाले हैं कि हम मैनेज करने वाले हैं ग्रे वाटर। क्या है? ग्रे वाटर को मैनेज करने वाले हैं थ्रू लोगों के पार्टिसिपेशन से, जनता से के पार्टिसिपेशन से ही ये ग्रे वाटर को हम मैनेज कर पाएंगे। हमने वर्ड एक यूज़ कर दिया ग्रे वाटर। क्या होता है ग्रे वाटर? देखिए, ग्रे वाटर वो होता है जैसे अब घरों में जो भी वेस्ट वाटर जनरेट होते हैं या फिर किसी ऑफिस बिल्डिंग वगैरह में, अ, जो वेस्ट वाटर जनरेट होते हैं और नालियों से वो निकलते हैं, एक्सेप्ट टॉयलेट। ठीक है, टॉयलेट वाले पानी की बात हम नहीं कर रहे हैं, बाकी इधर का जो नॉर्मली, अ, पानी हाथ वाथ धोने में, नहाने में, ये सब जो पानी, अ, जो वेस्ट प्रोडक्ट, अ, वेस्ट वाटर निकल रहे हैं उसे हम ग्रे वाटर कहते हैं। और इसी वाटर को मैनेज करने के लिए ये ल-, लॉन्च करी गई है, क्योंकि उस वाटर से को रिसाइकल करके बचाया जा सकता है। क्योंकि आपको मातु-, मालूम होगा हम world water day, world water conservation day, actually conservation day हम कब ऑब्जर्व करते हैं? 22 मार्च को। ये वही डे, डे है जिस दिन हम Bihar दिवस भी ऑब्जर्व करते हैं। 22 मार्च को हम मनाते हैं वर्ल्ड वाटर डे। और इस बार का थीम रहा बहुत ही इम्पोर्टेंट, हमें ग्राउंड वाटर को बचाना है। तो ground water make, making invisible Visible, making invisible visible, ground water making invisible visible. ये रहा थीम इस बार के वर्ल्ड वाटर डे का। सो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व एंड आज का लास्ट सवाल, Which Indian economist has been named, uh, named as member of UN's Advisory Board and Effective Multilateralism? किस भारतीय अर्थशास्त्री को प्रभावी बहुपक्षवाद पर संयुक्त राष्ट्र के सलाहकार बोर्ड के सदस्य के रूप में नामित किया गया है? यानी advisory board on effective multi multilateralism के मेंबर बनाया गया है ये। और ये जो advisory board on effective multilateralism है ये यूनाइटेड नेशंस के अंडर काम करता है और इसके मेंबर बनाए गए हैं कौन? Jayati Ghosh. Option D is the correct answer. और PDF Download ज़रूर करिएगा, इस तरह से मैं आंसर सभी के दे देता हूँ, ठीक है। तो thank you for watching Bihar civils, see you in the next video. जय हिंद।